नमस्कार दोस्तों, आप सभी राजस्थान वालों के लिए ये वीडियो बहुत ही खास रहने वाली है। प्रदेश में कोविड 19 के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन का संक्रमण तेजी से फैल रहा है। इस संक्रमण की चैन को ब्रेक करने के लिए राज्य सरकार की तरफ से कोरोना गाइडलाइन जारी की गई है। प्रदेश भर में शनिवार रात 11 बजे से लगाकर सोमवार सुबह 5 बजे तक संपूर्ण लॉकडाउन लगाया जाएगा। इसको लेकर जोधपुर पुलिस और प्रशासन ने तैयारियां पूरी कर ली हैं। संपूर्ण लॉकडाउन के दौरान क्या खुलेगा, क्या बंद रहेगा, पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में देखने को मिलेगी। दोस्तों बात करें जोधपुर पुलिस की, तो जोधपुर पुलिस कमिश्नर जोश मोहन ने बताया है कि 1 जनवरी 2022 से लगाकर 14 जनवरी 2022 तक बिना मास्क और सार्वजनिक जगहों पर थूकने वालों के खिलाफ करीब 2000 चालान काटे गए हैं। वहीं 100 से अधिक महामारी अधिनियम के तहत मामले दर्ज भी किए गए हैं। पुलिस कमिश्नर ने बताया कि ये मामले ऐसे लोगों के खिलाफ दर्ज किए गए हैं जो लापरवाही बरत रहे हैं और अपनी जान को लेकर सुरक्षा से खिलवाड़ कर रहे हैं। ये वो लोग हैं जो मास्क नहीं लगाने पर अड़े हुए हैं, उनकी जिद के चलते मुकदमे दर्ज हुए हैं। कोरोना वायरस से बचाव के लिए मास्क लगाना अनिवार्य किया गया है। मास्क को बोझ नहीं समझना चाहिए, ये आपके जीवन की सुरक्षा के लिए अनिवार्य किया गया है। मास्क लगाएं, नहीं लगाने पर कार्रवाई की जाएगी। दस हजार रुपये का आपसे चालान काटा जाएगा। दोस्तों जागरूक रहें और मास्क आप अवश्य लगाएं। अब दोस्तों आपको बता दें, संपूर्ण लॉकडाउन की तैयारियां पूरी कर ली गई हैं। शहर के सभी थानों पर नाके लगाए जाएंगे और आम नागरिकों से ये अपील की है कि लॉकडाउन उनकी सुरक्षा के लिए लगाया जा रहा है, बिना काम के कोई भी बाहर ना निकले। प्रशासन का सपोर्ट करें। जरूरी सामान, सब्जी, मेडिकल, दूध और किराना के सामान के लिए छूट दी गई है। संपूर्ण लॉकडाउन के दौरान कोई भी सड़क पर बिना काम के निकलता है तो उस पर कार्रवाई की जाएगी। जोधपुर में ट्रेन, बस या हवाई यात्रा करने आते हैं तो ऐसे ही यात्रियों को छूट दी जाएगी। अति आवश्यक ना हो तो घर से बाहर नहीं निकले, नहीं तो दोस्तों पुलिस आपके खिलाफ कार्रवाई करने वाली है। राजस्थान से जुड़ी हर पल की अपडेट आपको इस चैनल पर मिलती रहेगी, इसलिए अभी ही चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस जरूर कर लें तथा किस जिले से वीडियो देख रहे हैं कमेंट बॉक्स में अवश्य बताएं। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।